नमस्कार दोस्तों, आज मैं जो है आपको जो है बहुत ही अद्भुत पक्षी के बारे में बताऊँगा दोस्तों। आप लोग जानते भी होंगे इस पक्षी को। इस पक्षी का नाम है दोस्तों उल्लू। उल्लू जो है बहुत ही इसे जो है उपयोगी पक्षी माना जाता है और इसकी जो है मांग हमारे देश से लेकर विदेशों में तक है। तो दोस्तों चलिए उल्लू के बारे में जो है हम आपको आज रोचक जानकारी बताते हैं, जिसे आप सुन करके जो है दांतों तले उंगली दबा लेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों उल्लू जितना डरावना होता है उतना ही बुद्धिमान भी। तो दोस्तों देखिए, आप इसमें पढ़ भी सकते हैं और मैं आपको पढ़ के भी बता रहा हूँ। उल्लू जितना डरावना होता है उतना ही बुद्धिमान भी। क्या आप भी उल्लू को बेवकूफ़ समझते हो? यदि हाँ तो बड़ी भूल कर रहे हो। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि उल्लू एक चंट पक्षी है। क्या आपको उल्लू की कीमत का अंदाज़ा है या फिर उल्लू का उपयोग कहाँ कहाँ होता है? नहीं ना? तो चलिए आज जान लेते हैं इस पक्षी की जानकारी। उल्लू के बारे में रोचक तथ्य एक से दस। दोस्तों, हिंदू देवी लक्ष्मी का वाहन है उल्लू। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों, उल्लू जो है धरती पर उल्लुओं की 200 से ज़्यादा किस्में मौजूद हैं। यानी कि दोस्तों, धरती पर केवल पूरी धरती पर 200 से ज़्यादा उल्लू की जो है प्रजातियाँ हैं, किस्में हैं, नस्लें हैं। ठीक है दोस्तों। और ये ये अंटार्कटिका अंटार्कटिका को छोड़कर पूरी दुनिया में पाए जाते हैं। दोस्तों, ये खाली अंटार्कटिका को छोड़कर पूरी पृथ्वी में पाए जाते हैं उल्लू। और इनकी प्रजातियाँ जो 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 दोस्तों, जो इनकी प्रजातियाँ हैं, ये 200 से ज़्यादा हैं। उल्लू ही एकमात्र ऐसा पक्षी है दोस्तों जो नीले रंग को देख सकता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मतलब एक उल्लू ही एक ऐसा पक्षी है जो नीले रंग को देख सकता है, वहाँ के पक्षी नहीं देख सकते। उल्लू एक साल में एक हज़ार चूहे खा जाता है। देखिए दोस्तों, क्योंकि एक तरह से जो उल्लू का जो मुख्य आहार माना जाता है मेंढक और चूहे माना जाता है। यहाँ तक कि कई बार ये सांप को भी खा जाता है। दोस्तों, उल्लू का मनपसंद भोजन चूहा है और अन्य कीड़े मकोड़े भी हैं, मेंढक है। और दोस्तों आपको पता है उल्लू अपनी गर्दन को 270 डिग्री तक घुमा सकता है। है ना दोस्तों मजे की बात, उल्लू अपनी गर्दन को 270 डिग्री तक घुमा सकता है। दोनों तरफ 135 और 135 डिग्री, इसका मतलब यदि आप इसके पीछे भी खड़े हों तो भी यह आपको बिना शरीर हिलाए सिर्फ गर्दन घुमाकर देख सकता है। देखा दोस्तों, कितनी आश्चर्यचकित करने वाली बात है।
दोस्तों, उल्लू किसी भी वस्तु का थ्री डी इमेज देख सकता है। वाह, क्या बात है दोस्तों। उल्लू किसी भी वस्तु का थ्री डी इमेज देख सकता है, यानी ये किसी भी, किसी वस्तु की लंबाई और चौड़ाई और ऊंचाई तीनों देख सकता है। क्या बात है। धरती का जो सबसे छोटा उल्लू है उसमें सिर्फ इकतीस ग्राम वजन है। दोस्तों ध्यान से सुनिए, धरती धरती का जो सबसे छोटा उल्लू है उसमें सिर्फ इकतीस ग्राम वजन है और उसका नाम है ई एल एफ नाम का यह उल्लू पाँच इंच लंबा है। धरती का जो सबसे बड़ा उल्लू है उसके पंख पाँच फीट लंबे हैं। तो दोस्तों सुनिए, मैंने आपको यहाँ पर सातवें नंबर पर सबसे छोटा उल्लू है धरती का, और जो सबसे बड़ा है धरती का उल्लू उसके बारे में भी मैंने आपको बताया, आठवें नंबर पर है। दोबारा सुन लीजिए, धरती का जो सबसे बड़ा उल्लू है उसके पंख पाँच फीट लंबे हैं। ग्रेट हॉर्नेड नाम के इस उल्लू का वजन ढाई किलो हो तक हो सकता है। देखिए दोस्तों, उल्लू अपने ताकतवर बच्चे को पहले खाना खिलाते हैं। दोस्तों आपको इस इस आश्चर्य बात को जानकर बड़ी हैरानी होगी। उल्लू अपने ताकतवर बच्चों को, जो उनके बच्चे ताकतवर होते हैं, उनको ये पहले खाना खिलाते हैं और कमज़ोर को बाद में। उल्लू इंसानों से दस गुना धीमी आवाज़ भी सुन सकते हैं। दोस्तों कई बार जितनी कम आवाज़ कम आवाज़ को हम नहीं सुन सकते, पर उल्लू इंसानों से दस गुना धीमी आवाज़ भी सुन सकते हैं और किसी भी दिशा में अपने कानों को सुनने के लिए घुमा सकता है। ये रात के अंधेरे में अपने शिकार को देखकर नहीं बल्कि उसकी आवाज़ सुनकर पकड़ते हैं। वाह। दोस्तों उल्लू जो है अपने जो है शिकार को जो है उसकी आवाज़ सुनकर पकड़ता है। है ना आश्चर्य वाली बात। उल्लू के बारे में रोचक तथ्य। दोस्तों उल्लू दिन में नहीं बल्कि रात में जागता है, आपको तो पता ही होगा। उल्लू की आँखें उसकी दिमाग जितनी बड़ी होती है, जो कभी हिलती नहीं है बल्कि एक जगह फिक्स रहती है। उल्लू के पंजे 135 केजी पर स्क्वायर इंच का फोर्स लगा सकते हैं, तो एक तगड़ी इंसान बाइट के बराबर है। उल्लुओं के समूह को पार्लियामेंट कहा जाता है। दोस्तों उल्लू चूहे, सांप, गिलहरी, मछली से लेकर दूसरे उल्लुओं तक को खा जाते हैं। ये लगभग तीस साल जीते हैं, यानी कि दोस्तों इनकी तीस साल उम्र होती है। इनके दांत नहीं होते तो ये अपने खाने को चबाते नहीं बल्कि सीधे ही निगल जाते हैं।
और दोस्तों जो सोलहवां नंबर है इसमें यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम यानी कि लंदन में आप उल्लू को पाल सकते हैं, लेकिन USA United State of America में नहीं पाल सकते। और भारत में इसका शिकार करना भी गैर कानूनी है। तो दोस्तों आज जो है आपने उल्लू के बारे में जो है रोचक बातें जानी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।